हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि हम ऐसे मेडिसिन के बारे में बात करेंगे जो सभी के घरों में होना ही चाहिए। ये सभी मेडिसिन Common Medicines हैं जो ट्रीट करती हैं शरीर में दर्द को, फीवर को, जुकाम हो गया हो, खांसी हो गया हो, गैस, वोमिटिंग यानी कि उल्टी और लूज मोशन, दस्त को ठीक करती हैं। आप इसको फर्स्ट एड किट में भी ऐड कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पेन किलर, जो शरीर में दर्द के लिए कौन-कौन सी मेडिसिन है जिसे हमें लेनी चाहिए, जिसमें है आइबुप्रोफेन, डाइक्लोफेनक, एसिलोफेनक और पैरासीटामॉल। इन सब में से कोई भी एक मेडिसिन ले सकते हैं। कहीं भी जब कभी शरीर में दर्द हो रहा हो और ये सभी मेडिसिन एनसेड्स दवा हैं, मतलब नॉन स्टेरॉयडल दवा हैं, इसमें स्टेरॉयड नहीं पाया जाता है और ये आपको ये मेडिसिन मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाएगी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फीवर, यानी कि बुखार के लिए हम कौन सी दवा लेनी चाहिए। इसमें आइबुप्रोफेन, पैरासीटामॉल और टाइलिनॉन, टाइलिनॉन तो ये तीनों बुखार में यूज होने वाली Common Medicines है जिन्हें आप यूज करते हैं। इनमें से आप कोई भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं हेडेक, सर दर्द के लिए Common Medicines जो आपको लेना चाहिए। इसमें है एस्पिरिन, जिसे हम डिस्प्रिन नाम से मार्केट में मिल जाती है, या फिर आइबुप्रोफेन हो गया या फिर पैरासीटामॉल हो गया। ये Common Medicines है जो सर दर्द के लिए यूज की जाती है। इसके अलावा आप झंडू बाम या आयोडेक्स लगा सकते हैं। इनमें से आप कोई भी एक मेडिसिन यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं नौजिया या वॉमिटिंग, यानी कि उल्टी या जी में चलाने पर कौन सी मेडिसिन लेना चाहिए। तो इसमें आपको अंडरस्ट्रॉन हो गया और डोमीप्राइड, डोमीप्रा, डोमीप्राइडोन हो गया। ये Common Medicines है जो सभी यूज करते हैं और ये मेडिसिन आपके घर ज़रूर होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं गैस्ट्रिक, गैस्ट्राइटिस, यानी कि गैस और एसिडिटी, यानी कि जब किसी व्यक्ति के स्टमक में गैस या एसिडिटी का लेवल बढ़ जाता है तो आपको कौन-कौन सी मेडिसिन यूज कर लेनी चाहिए या यूज करनी चाहिए। तो इसमें है रेनिटिडिन, पेंटाप्राजोल, ओमिप्राजोल, रेबिप्राजोल। ये सब प्रोटॉन पंप इनहिबिटर हैं जो डायरेक्ट प्रोटॉन स्टमक में जो प्रोटॉन पंप पाया जाता है उसको इनहिबिट कर देते हैं, रोक देते हैं और स्टमक में जो एसिड का फॉर्मेशन है उसको कम कर देते हैं, जिसके का, जिसके कारण गैस की जो समस्या है कम हो जाती है और एसिड का जो फॉर्मेशन है बंद हो जाता है। इनमें से आप कोई भी मेडिसिन ले सकते हैं।
सो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं डायरिया या लूज मोशन के बारे में, जिसे हम दस्त कहते हैं। इस दौरान जो हम टैबलेट यूज करते हैं वो है लोप्रामाइड, दूसरा टैबलेट है लैक्टिक एसिड बेसिलस, और इस दौरान हम इलेक्ट्रॉल पाउडर भी यूज कर सकते हैं, जिससे जो लूज मोशन के टाइम जो ज़्यादा आयन का लॉस हो जाता है वाटर के दौरान, वाटर भी लॉस होता है लूज मोशन के दौरान, तो उस समय उसको रिकवर करने के लिए इलेक्ट्रॉल पाउडर का, ओ आर एस पाउडर का हम इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कॉमन कोल्ड या फिर रनिंग नोज या एलर्जी, इन सभी प्रॉब्लम के लिए आपको कौन-कौन सी मेडिसिन यूज करना चाहिए। तो इसमें है सिट्रिजिन या फिर एविल मेडिसिन लेनी चाहिए, जो सब लोग यूज करते हैं और ये आपके घर पर भी होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्लो-, कोलिक पेन, यानी कि पेट के दर्द के दौरान आपको कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए। जब किसी का पेट दर्द कर रहा हो तो इस दौरान आपको कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए, तो इसमें है डाइसाइक्लोमीन टैबलेट आप ले सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कफ, यानी कि खांसी के लिए आप कौन सी सिरप ले सकते हैं। अगर ड्राई कफ है, ड्राई कफ है यानी कि सूखी खांसी है तो आपको एक्रो, एस्क्रोइल, एस्क्रोल डी सिरप ले सकते हैं। और अगर आपको वेट कफ है यानी कि गीली वाली बलगम वाली खांसी है तो ग्रिलिंक्टस बी एम सिरप ले सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं जब किसी को इंजरी या चोट लग जाने पर हमें पोविडोन आयोडीन जो होता है इसको हम लगा सकते हैं। इसे हम बीटाडीन के नाम से मार्केट में मिलती है ये क्रीम या ऑइंटमेंट लगाना चाहिए। इसके बाद पट्टी से बांध लेना चाहिए। आई होप, आशा करता हूँ कि मैं वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपको अगले नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।